बिहार के समस्तिपूर में खाना बनाते बक्त, सिलेंजर धमाका होने से लगी आग में 30 से जादा बच्चे कच्चे मकान चपेक में आगाए एक साथ इतने मकानों की जलने से कई लोग बेखर हो गए, कुछ मवेशी भी इसमें जुलस गए जिसके बाद पूरी बस्ती आग की लप्टों में घिर गई और धुए ने पूरे इलाके को अपनी आगोश मिले लिया जिस इलाके में कभी लोगों की बस्ती हुआ करती थी, वो पल भर में राग का धेर बन गई दूर दूर तक नजर डोडाने पर भी एक मकान ऐसा नहीं दिखा, जो आग के कहर से बच पाया हो अपने आश्याने जलने के बाद रोते बे लगते परिवार अपना बचा हुआ सामान तलाशते नजर आया आग लगने की खबर मिलने के बाद मौके पर पहुंची फायर ब्रिगर्ट की तीन काड़ियों ने आग पर काफी देर की कोशिश के बाद काबू पाया पहला सिलिंडर फटा उसके बाद फिर उतिन सिलिंडर फट गए और उसके फट जाने से यहां लगभग 25 घर जलकर राख हो गया है प्रिशासन की टीम ने बस्ती में आग लगने से करीब 30 लाक रुपए के नुकसान का नुमान जताते हुए परिवारों को पूरी मदद का भरोसा दिया हिमाचल प्रदेश में लगातार हो रही बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं आधे हिमाचल में सफेद कर्फ्यू जैसे हालात थे हैं क्योंकि बर्फबारी की वज़े से 5 नैशनल हाईवे और 500 के चोटी बड़ी सड़कें बंद हो गई जबकि लोगों के घरों और बाहर खड़ी गाडियों पर बर्फ की मोटी चादर बिज गई वहीं बर्फबारी के बीच घर से बाहर निकलने की कोशिश जान को खत्रे में डालने जैसी साबित हो रही है क्योंकि बर्फबारी के बाद सड़कों पर फिसलन इतनी ज़्यादा है कि एक खड़ी गाड़ी भी अपनी जगा से फिसलती देखी गई जिसे काफी मशक्कत के बाद लोगों ने संभाला बर्फबारी के दौरान होने वाले हादसों को रोकने के लिए प्रशासन ने भी कमर कसली और सड़क पर जमा बर्फ हटाने का काम शुरू कर दिया ताकि गाड़ीों को फिसलने से बचाया जा सके लेकिन बर्फबारी से लोगों को राहत मिलती नहीं दिख रही क्योंकि मौसम विभाग के अनुमान के मताबिक मौसम का बिजाज और बिगड़ेगा जिससे ना सिर्फ ठंड बढ़ेगी बलकि बर्फबारी अभी जारी रहेगी इसलिए लोगों को खास एदियाद बरतने की हिदायत दी गई हिमाचल के ज्यादा तर इलाकों में हो रही बर्फबारी की वज़े से बिगड़े हालात का जायजा लेने के लिए हिमाचल फृदेश के सीम जैराम ठाकुर को घर से निकलना पड़ा इस दोरान उन्होंने बर्फबारी के बाद परेटन बढ़ने की उम्मी जताए लेकिन बर्फबारी की वज़े से इलाके के लोगों को बुनियादी जरूरतों के लिए परेशानी से दोचार होना पड़ा और ठंड की वज़े से लोग आग जलाकर घर में दुपके रहने को मजबूर दिखें हाला कि इस दौरान बर्फबारी के बाद शिमला के मॉल रोड पर खुबसूरत नजारा दिखा वहीं बर्फबारी के बीच सेलानियों ने मौसम का खूब मज़ा लिया और बर्फ में खेलते नजर आए शिन एक उदर जमू कश्मीर में कई दिनों से जारी बर्फबारी अभी जारी जब कि कई जगह जमीन क्हिसकने की वज़े से मुटी परद जमने की वज़े से आम जन्जीवन पूरी तरह प्रभावित हुआ लोगों के दिनों से गिर रही बर्फ की वज़े से कई लाके पूरी तरह वीरान देखे बर्फ बारी से बिगडे हालाइग की वज़े से वहां स्कूल और सरकारी धफन्यों को भी बंद करने का एलान कर दिया गया कुछ इलाकों में बर्फ के साथ हलकी बारिश से सड़कों पर ठिसलन बढ़ गई इसलिए मशीन के जरीए सड़कों पर जमी बर्फ अटाने की कोशिश की गई जबकि बर्फबारी के बाद कड़ाके की ठंड ने लोगों का जीना मोहाल कर दिया लेकिन घाटी के किसानों के चेहरे भारी बर्फबारी की वज़े से खिल गए उनका दावा है कि रिकॉर्ड बर्फबारी की वज़े से गर्मी में होने वाली पानी की किल्लत का सामना नहीं करना पड़ेगा किसानों ने बर्फबारी को फसलों के लिए भी अच्छा बताया लेकिन लगातार हो रही भारी बर्फबारी की वज़े से घर से बाहर निकले लोग रास्ते में फसे नजर आए जबकि कुछ लोगों ने सर्दी से बचने के लिए आग का साहरा लिया झाल झाल